हमारा देश सभ्यता और संस्कृति के लिए जाना जाता है, जहां महापुरुष, संत बाबा, महात्माओं एवं सत्संगियों की पूजा की जाती है और अगर कोई नीच हरकत कर दे तो उसे त्यागने में भी समय नहीं लगाते। ऐसी संस्कृति और समाज है हमारे भारत का। लेकिन कुछ अराजक तत्व इन सभी के दामन पर दाग लगाते हैं तो उसको मुंह तोड़ जवाब देने में लोग पीछे नहीं हटते। ऐसा ही किस्सा शाहजहांपुर में देखने को मिला। 17 नवंबर को रेती रोड स्थित विष्णु वाटिका में बलात्कार सहित अन्य मामलों में सजा काट रहे राम रहीम का एक कार्यक्रम चल रहा था। इस कार्यक्रम की भनक जैसे ही विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल को लगी, वो तुरंत रेती रोड स्थित विष्णु वाटिका पहुंचकर वहां पर लगे कार्यक्रम के पोस्टर और बैनर को फाड़कर विरोध प्रदर्शन करने लगे। विश्व हिंदू परिषद के जिला सचिव राजेश अवस्थी की अगुवाई में सभी ने जमकर इस दौरान कार्यक्रम का विरोध किया। राजेश अवस्थी ने कार्यक्रम संचालक एवं व्यवस्थापक पर आरोप लगाते हुए कहा कि ये लोग आतंकवादी साजिश के तहत छोटे-छोटे बच्चों को बुलाकर उनका ब्रेन वॉश करेंगे। राजेश अवस्थी ने यह भी आरोप लगाया कि प्रशासन से इस कार्यक्रम की कोई भी अनुमति नहीं ली गई, जबकि हम लोग छोटे-छोटे कार्यक्रम भी करके आते हैं तो भी उसकी अनुमति हमें लेनी पड़ती है। ऐसे में इन सभी के खिलाफ अभियोग पंजीकृत कार्रवाई की जाएगी, अन्यथा विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल धरना प्रदर्शन करने के लिए बाध्य होगा। अब सवाल ये उठता है कि आखिर कैसे सुधार होगा इस समाज का, जिसमें दुराचारी अनाचारी बाबा छोटे-छोटे बच्चों को संस्कार की जगह उन्हें किस तरह की मानसिकता उनके अंदर भर रहे हैं, और जहां बच्चों को संस्कार, सभ्यता, आचरण का ज्ञान प्राप्त करने के लिए अभिभावक अपने बच्चों को स्कूल जैसे पवित्र मंदिर में भेजते हैं, अब ये सब उन्हीं शिक्षा के मंदिरों में होने लगा है। दुराचारी बाबा ऑनलाइन सत्संग कर रहे हैं और लोगों में गलत भावनाएं पैदा की जा रही हैं।
मुझे जानकारी हुई किसी के माध्यम से कि यहाँ पर राम रहीम का सत्संग शाहजहांपुर में गतिविधियाँ, आतंकवादी गतिविधियों के लिए शुरू किया जा रहा है। जिस तरीके से पंजाब के अंदर नशा से लेकर के सभी गलत गतिविधियाँ इतनी थी वो चालू की गई थी इनके द्वारा, उसी क्रम में शाहजहांपुर को भी आग में झोंकने का काम किया जाएगा। इसलिए आप लोग यहाँ पे आइए और उसको देखिए, रुकवाइए। मैं यहाँ पर आया तो मैंने सबसे पहले देखा, मैंने पुलिस को फ़ोन किया। पहले मैं पुलिस को फ़ोन करता हूँ, पुलिस मौके पे आ गई थी। उसके बाद मैं आया, मैंने कहा कि ये यहाँ इसका ऑर्गेनाइजर कौन है, इसका कौन मेन करता सकता है। तो एक सरदार जी मिले, उन्होंने कहा कि मैं आप मंत्री से बात करिए, आप फलाने से बात करिए, विधायक जी से बात करिए। दुनिया के उन्होंने हमको फ़ोन सुनाए। मैंने किसी से वार्ता इसलिए नहीं की कि ये हमारे धर्म के खिलाफ है, इसलिए मुझे कोई इस वार्ता नहीं। मैं जो काम करता हूँ वो हिंदुत्व के लिए काम करता हूँ, इसलिए मुझे कोई इस वार्ता नहीं करनी है। मैंने वार्ता नहीं की। मैंने कहा कि इसको तत्काल बंद करिए और अपनी अनुमति दिखाइए। मैंने उसको टीवी को बंद करवाया, उसको कैमरे को, और हमने कहा अनुमति अनुमति किसी के पास नहीं थी।
अनुमति नहीं दिखा पाए। मैंने तुरंत फिर एसपी साहब बात की। बात करने के बाद यहाँ पुलिस अधिकारी आए और उन्होंने मेन लोग जो दो थे हमने उनको पकड़वाया, अपने हाथ से पकड़ कर दिया और शेष लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो। हमने कहा कि बिना अनुमति के हम जागरण कराते हैं तो एक छोटे से अगर गली में कोई व्यक्ति रहता है उसकी भी अनुमति लेनी पड़ती है, लेकिन इसकी कोई अनुमति नहीं। जहाँ हजारों की संख्या में भीड़ नहीं नहीं छोटे छोटे बच्चे चौदह चौदह तेरह तेरह साल बारह बारह साल के आठ आठ साल के, जिनको यूनिफॉर्म में यहाँ पे लाया गया है, उनका ब्रेन वॉश किया जाएगा, आतंकवादी गतिविधियों में झोंकने का काम किया जाएगा। ये चरित्र हनन करने का काम करता है। जो बाबा राम रहीम है वो क्या चरित्र सिखाएगा? ऐसे लोगों को प्रलोभन देकर के किसी को कंबल दिया जाएगा, किसी को पैसा दिया जाएगा, ऐसे करके माताएं बहनों को जो पढ़ी लिखी नहीं है उनको हजारों की संख्या में एकत्र किया गया था। मैं मांग करता हूं यहाँ के पुलिस प्रशासन से और बड़े अधिकारियों से कि जो बिना अनुमति के यहाँ पे चल रहा था, जिन लोग जो लोग करा रहे थे उनके खिलाफ कार्रवाई हो और जिन लोगों ने नहीं देखा कि यहाँ पे हमारे क्षेत्र में कहाँ पे हजारों की भीड़ इकट्ठा हो रही है, बच्चे कहाँ कहाँ इकट्ठे हो रहे हैं हजारों की संख्या में, उनके खिलाफ जांच हो, तत्काल कार्रवाई हो। अगर कार्रवाई नहीं होती है तो विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल आंदोलन करने के लिए बाध्य होगा।
शाहजहांपुर से ब्यूरो चीफ चंद्रकांत दीक्षित की रिपोर्ट।